तो आज है जुम्मा और अभी रात का टाइम हो रहा है तो बस मैं वेट कर रही थी कि बच्चे सो जाएं तो मैं अपना काम कर लूँ तो मैंने ये सारे कपड़े जो हैं निकाल कर रखे हैं सारा सामन निकाल लिया जो मुझे रखना है तो आप लोग सोच रहे हों कि मैं कहा की चुट्टियों में जाओंगी कि लेकिन मम्मी जो है मजे बहुत याद करी है और बुसे बोर रहे हैं कि अब आजा तो मैंने बोला ठीक है मैं अभी आजाती हूं दो तीन दिन की चुट्टी बनेंगी उसकी ठीके बन जाएंगी लेकिन मां पहले है तो इसलिए मैं अपनी म मताब की कहीं पर जाना होता है तो बस मेरी पेकिंग जो है सारी हो गई है यह मैंने सारी सामन निकाल कर रख दिया है अपने सेंटिल वगएरा इनकी जूते और यह सुबा पेने के कपड़े और यह है कंप्यूटर बैक जो लैपटॉप बैक है तैयार करके रख दिया और अप सुबह सुबह ऐसा कुछ खाने का मन नी करता है तो मैंने सुच चलो पोह चाय खालेंगी तो भूक नहीं लगेगी तो बस इसलिए मैं पोह बना रही हो थोड़े से ही और अब जो टाइम हो रहा है साथ वज रहे हैं क्योंकि हमें निकलना है नो बजे तक तो इसलिए मैं भ जा रही हैं मुझे लेकर नी जा रही है तो इसलिए उसलिए रोने रहे क्योंकि आज से पहले मैं कभी भी मतलब चुड़कर नी गई हूं मैंने बात भी नहीं किये लेकिन इस वार मैंने बोल दिया तो वह बहुत गुस्ता हो रही तो फिर इसलिए मैं उसको लेकर आने होगा और बैसे तो गूमने गए हैं रहने भी गए हैं और इंसान जब सुखी में साथ होता है और दुख में साथ लाहो तो बेकार लगता है और अगर इस टाइम पर यह नहीं आते तो फिर मन में आता कि देखो दमाद अब नहीं आए और पहले रहने के लिए तो इसलिए अब नहीं में जाओंगा क्योंकि यह हमेंसा आगे रहते हैं तो आपने देखा भी होगा तो इसलिए जो है कपड़े बेगार बहुत ज्यादा दिख रहे थे और बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा कपड़े लगते हैं तो इसलिए मेरा जु बढ़ा बेग है वही हुआ और यह मैंने पापा जी के लिए चाय बना लिए उनके तोस ले रहे हैं तो बस निकाल लिए दूद्र निकाल लिए बेटू का और इनके लिए और बस चाय चान लेंगे तो बस हम लोग नास्ता कर लेंगे तो यह किया मिञानी करना ताब हमारा नास्ता त्यार तो अभी हम लोग बस में बेट कर आए और यह हैं इनु और अभी जो टाइम हो रहा है वो हो गया है दस बज़े है तो इक बच जाती है दस वज़े में वहर गंटिबस जाती है तो हम लोग ये है αलीया तो बस अभी हमारा सफर जो है शुरू हो गया है स्वीप्री से गौालियर तक का फिर गौालियर से मुरेने तक का शुरू होगा क्योंकि बस आपको पता चेंज करने पड़ती है और मौसम जो है थोड़ा सा ठंडा सा मोसम मैं जिसे सर्दियों वाला मौसम रहता है न बेसा मौसम लग रहा है तो अच्छा लग रहा है क्योंकि आपको दिख रहा हुआ पहार के पास जो है थोड़ा से दूंद्रा दिखाई दिरा तो अभी हम आगए में गौालियर और बस म यहां पर इसकी बस में मिलती है गौड़ियर से मुरहेंने के लिए इस तरह की नॉर्माल बस्ट मिलती है और जाती है तो आपर बहुत तरवी कॉछी हो नहीं है जैसे यहां से वहां मतलब स्यूप्री से गवालियर तक चीज़ है तो यहां से वहां तक बैसे तो अगर मतलब रुके नहीं तो आदा धेंटें पोग जाते हैं लेकिन धेंटा लग जाया यानिकिन देर वजी तक खर्शोच जाए तो इनो कहा जा रही हो कहा जा रही हो किसे बात कर रही हो है किसी से बात कर रहे हैं बात रांपे हैं अलो है तो मैं आई हूँ फाइनली अपने घर पे और मुझे आई हुए आदा घंटा हो गया है तो बस मैं भी नीचे थी आई कर डwives ही इजसे ही के पास थी तो बाते कर रही थी तो देर से तो फिर इन आया हो ड़ने लगी तो फिर मैं उपर लेकर आई वह इसी री में जिसमें हर बार रुकती हूँ मेरा मैं हर ती फिरम ने मुझे बला लिया कisme मेर इस दो मेर इस आपनी सुस्राल आगाया बरिमा हम विलान बर्ण ससराल मेरे आपनी सुस्राल मेरे टिसराल मेरे टिए कि वोकिके आदीन अउस्ट दिन जोंको लेकर क्यों कि अधаты मैं इनाया को लेकर क्योंको आपको लुकाटिया कभी भी इसको छोड़ दर नहीं गई हूं तो बस इसने सुर लिया और यह बहुत ज्यादा रोई तो फिर मैंने ठीक है चलना साथ में तो फिर यह बोलने लगे कि दोनों बच्चों को लेके जाएगी तो फिर कैसे समाले क्योंकि आद बच्चे मुतलब बहुत मस्की से समलते हैं और दोनों अगर साथ में हो तो बहुत जादा परसंद करेंगे तो इसलिए वो लेलागे कि सफर कैसे करेंगी और फिर वहां पर भी कैसे रखेंगे तो इसलिए जो है इन्होंने बोला चलो तीन-चार दिन की तो बातें मैं चलता हूं साथ और अभी इस टाइम पर खेर पर अभी तो है अभी लेकिन अनमसर इतनी नहीं है जो हम पिछली वारायते रव्जानों में है और पहले बोट जयाधा तो रवे ती आधि लेकिन अभी गुलावी सब्सुरूं। लेकिन अभी तो यहां एकुत प्र फिर जादा गर्मी लेए ती आधि तो बहूं अबहली सर्दी नहीं लगी। नम्य नहीं बरस अचेकी हो अभी नहीं आपर अम इसमें नहीं रहने रहे हैं वर बस में से तो विछ था था तो इतना वहेंगा लाल चेर हो गए थे, दूप के भी हो गए थे, बस में भी हो गए थे, लपत लग लग रही थे, लेकिन इसमाग ठीक है, लेकिन मम्मी के पास जो है, तो कित्ती भी लड़की कित्ती प्रणा इसी भी मुझे सकती है बस यही है, सारी परणा जेल ने के लिए लेकिन मम्मी के पास आए गया हो, इसके रादा सारी परणा चूएँ, गाय बोए हैं मम्मी के बात कर ली मिली मम्मी से, मम्मी के पास कि दूला भाई को गहां जो पूछती है कि पहले मम्मी पूछती है जो पूछती है कि अपना पूरा प्रज आदा ना उती है कि आपने में वूछती है निए पूरा जाय भी पूरा पूरा पूर्ण को एफ हुआ है यह जो पूरियानी काली बनाई है बनाई चिकल लेकर है फिर्यानी निष्काल निकाल के लिए लिए है है गुलव साथा नहीं पृजद आगिया है और अहरे सची है मेरी बेश्त असली बेहन है जया सब्सार निए चीजिए क्योंकि जैसे मैं करती ति झाल गर को समाल दी उसी तरीके से गुलव साफ समाल ली तर्द मेरे बहुत कम मरसे लगवर तुर्द सुरुण कर दी तो इस व अभी बीमार रहने लगें तो एक दम से उसको काम मतलब फेस्वरू से तो इतना ज्यादा नहीं कर दी लेकिन अभी उसको बहुत ज्यादा करने बहुत अच्छे से लड़कें ना बॉगला जाती हैं कैसे हम क्या करें और बहुत उमने जंजट लगते लेकिन हमारी कुल भी न ठीकें लगार, आप लोग देख भी रहो होंगो इसकी वीडियो में तो वासर माली में पूरा घर नहीं अच्छे से लिखा रहा पुलबसा की बिर्यानी दिखाते हैं गुलबसा लाइए बिर्यानी मसाला और प्यास काटके और यह है दे को चिकन बिर्यानी और यह दे को इन वेडी आल्या और यह वेडी एक्स्टरा ममी इसकी भी बहुत तारिफ कर रही है क्योंकि ममी की छिद्मत बहुत जादा करती है यह लड़की है बहुत अच्छिसे काम करती है और यह बैटा टकला ऐह टकले तकले आधे वाला यह अर्टकला है इन्नु घटारी होगया इन्नु देख रही है क्या है सब boss로 걌 ने अगर आप लोगे को में आज का व्लाक में पसंद आया हो तो लाइक कर दी ना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो फिर मिलते हैं नेक्ट फ्लोक के साथ अल्ला आपने बाए बाए